ओम सिरी गनेश आयनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन राशी वालू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 अप्रेल से 22 अप्रेल यानि कि अप्रेल महां के इन 10 दिनों के आपकी राशी के महाराशिफल के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए 13 अपरेल से 22 अपरेल याने कि इन 10 दिनों का समय ग्रहनक शत्रों के इसाब से किस प्रकार रहने वाला है इन दस दिनों में आपको किन-किन चीज़ों से फायदा होगा, किन-किन चीज़ों से आपको शाफधान आना होगा, आपकी लव-लाइफ कैसी रहेगी, आपका करियर कैसा रहेगा, आपका बिजनेस में पार कैसा रहेगा, आपका स्वास्त कैसा रहेगा इन 10 दिनों का शम्पूण शतिकासी फल इस वीडियो के माद्यम से हम आपको बताने वाले हैं वीडियो बहुत महर्तपूण हैं शुरू सेंद हैं तक वीडियो को पूरा देखें वैसे भी आपको बता दें इन दस दिनों में शनीका शशियोग, कालसर्प योग, राजयोग, सुबहग्यवान योग और धनयोग जैसे पांच सुभ योग बन रही हैं तो समझ लें कि इन पांच सुभ योगों को बनने से आपके लिए समय कितना बलवान रहेगा सबसे पहले तो यह जाने हैं तो दोस्तों वीडियो बहुत महत्पपूर हैं और आपके लिए वीडियो फायदेबंद ही सावित होगी यह समझ लें क्योंकि इन दस दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय सावित होगा परन्तु किस प्रकारी है समय सावित होगा वीडियो में शंपोन विस्तरित तरीके से आपको जानकरी देंगे तो शुरू सेंतर तक वीडियो को पूरा देखें ज़े दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करना और जय बजरंगवली जय शनीदेव कमेंट वोक्स में अवश्य लिखना तो चलिए दोस्तों 13 अपरेल से 22 अपरेल 10 दिनों का शंपोन शतीक राशिपल बता देते हैं कैसा रहेगा इन 10 दिनों का समय आपकी राशिवालों के लिए चलिए सुरू करते हैं दोस्तों यह समय भग्य आपके पक्ष में हैं कोई राजनितिक उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है जिस से समाज में आपका रुतुबा बढ़ेगा साथ ही आये में भी वरद्दी होगी सगे में मदद करेगा साथ साथ यह समय कोई नजदी की महत्पपूर यत्रा संपन हो सकती है तथा मनोरंजन संबंदी भी कुछ योजनाएं बनेंगी जिस से मन आपका बहुती प्रफुलित रहेगा अगर प्रापर्टी खरीदिने संबंदित कोई योजना बन रही है तो पहले उसका वास्तु आदी द्वारा परिक्षण आप अवश्य करवा ले जया दोस्तू साथि साथ अगर आप कुछ समय से इस्थान परिवर्तन की योजना बना रहे हैं या किसी प्रापर्टी चे संबंदित कार्य करने से पहले उस पर दोबारा विचार विमर्स अवश्य कर ल पिलने से इस समय घर में खुशनुबा माहुल रहेगा दोस्तो साथि साथ यह समय आप अपने व्यक्तिकत मामलों को किसी के समक्स शेयर ना करें गुपत रूप से कार्य करने पर आपको अवस्य सफलता प्राप्त होगी दोस्तो साथि साथ यह वह समय होगा जब कहीं से बुजर्गों का शिरवाद आपके लिए तरक्की के नए मार्ग खोलेगा जया दोस्तो साथि साथ यह समय परिस्तितियां आपके पक्स में हैं जिस काम के ना होने का आपको डर लग रहा था वह अब बड़ी आसानी से और आपके मनों अनुकूल तरीके से हल हो जाएगा न यह समय अगर आप घर में कोई सुधार संबंदित योजनाएं बना रहे हैं तो ग्रह अस्तितियां बता रही हैं कि वास्तो संबंदित नियमों का पालन करना आपके लिए लाबदायक तता स्वभाग्य शाली रहेगा बच्चे पड़ाय के प्रती पूरी तरह से एकाग रि दोस्तो साथ साथ यह समय कभी कभी जादा सोचने की वज़े से तनाव आ सकता है आपकी कारे छमता को भी प्रभावित कर सकता है और कुछ महत प्रपून कारे भी हाथ से निकल सकते हैं इस बात का ध्यान रखें साथ ही अपने भाईयों के साथ संबंद मधूर बना कर रखे गर की मरमत और रख रखाव संबंदित कारों में खर्चा बहुत जादा बढ़ सकता है जिससे आपका बजट गणबढ़ा भी जाएगा इसलिए साथान रहें क्योंकि इस चिंता का असर आपके सुकून और नीन पर भी पढ़ सकता है दोस्तो साथ साथ इस बात का भी आपक को ध्यान रखने की आवश सकता है कि आपके रुत्बे का कोई नाजाद फायदा भी उठा सकता है जिसकी वज़े से आपकी मान हानी भी हो सकती है आपकी छबी को भी काफी नुकसान पहुंच सकता है छबी को आप साफ सुत्रा बना कर रखें यह आपके लिए बहुती अच रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय किसी भी काम को करने में बहुती आपको समझदारी से काम करने की आवश सकता है अन्यता वाद विवाद खड़ा हो सकता है साथ ही पुलिस थाने वगहरा के भी चक्कर लग सकते हैं किसी बहरी व्यक्ति की बातों में ना आकर अपने संदी रिस्तेदार से किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है आपकी कोई जिद आपसी संबंदों को खराब कर सकती है अथे अपने वैवार में लची लापन रखें साथ ही अपने खर्चों को भी शयमित रखें दोस्तों इस बात कभी आपको ध्यान रखने के आवश सकता है कि कोई भी काम करने से पहले सब पहलू ओपर सोच विचार करके योजना बनाएं बाद में उसे आप पून करें इससे आपको अवश्य ही लाब होगा और आपके लिए ऐसा करना हित्रकारी रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ के की जाए तो यह समय आप अपने कार् साती की सला लेना आपके लिए लावदायक रहेगा इससे आपसी संबंदों में मधूरत आएगी साथ ही प्रेम संबंदों में भी प्रगरता बढ़ेगी संतान के केरियर संबंदी सुब सवाचार मिलने से इस समय घर में खुशनुमा माहौल वनेगा पती पतनी अपने बच की वज़े से परिवार में लोग बहुती खुसी महसूस करेंगे आपकी प्रसंसा वे आदर भी उनके मन में बढ़ेगा प्रेम संबंदों में मधूरत बनी रहेगी जीवन साथ ही का आपके प्रती भवनात्मक लगाव आपसी संबंदों में और अधिक मजबूती लाएगा दोस्तों साथ इसाथ यह समय पती पतनी के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतबेद हो सकता है परन्तु जल्द ही सब कुछ अच्छा हो जाएगा दूसरों से जादा उमीद रखने की बजाए अपने स्वेभाब को ही बदलें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें तो यह समय वेवसाय में सभी करमचारियों की गति विदियो पर नजर रखना आपके लिए अतियावशक है ध्यान रखें कि सब के साथ संबंद उचित वे दोस्ताना बने रहे जादा टोकाटाकी की वज़े से चाफ परेशानी महसूस कर सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय नोकरी पेसा लोगों के लिए बहुती अच्छ रहेगा नोकरी पेसा लोगों को अपना लक्षे पूरा करने पर कोई प्रोमोशन भी मिल सकता है वेवसाय इस तल पर भी सभी प्रकार के काम सुचारों रूप से चलते रहेंगे योजनाओं को हर किसी के समक्ष आप जाहिर ना होने दें अर्थात उसे गुपत ही रखें अन्नता कोई इसका फायदा उठा सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय एक्सपोर्ट इंपोर्ट से जोड़े वेवसायों में सफल तापरात होगी वेवसाय में आसप वे उच्छ अधिकारी आज से प्रसन रहेंगे दोस्तों साथ साथ वेवसाय संबंदी जो योजनाओं बनाई हैं वे आपके लिए फायदेबंद साबित होगी सभी काम इस समय सुचारों रूप से होते जाएंगे नोकरी पेशा व्यक्तियों को कोई उपलब्दी मिलने के अब अनेको योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ यह समय नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्यों को अत्यादिक ध्यान पूर्व करें क्योंकि कोई गल्ती की वज़े से अधिकारी वर्ग आप से नाराज भी हो सकते हैं परंतु वेवसाय की गतिविदियां सुचारों रू यह समय संपन हो सकती हैं जो आपके लिए बहुती फायदेबंद साबित होंगी दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की की जाए तो यह समय गले में दर्द वेखासी जुखाम जैसी इस्तितियां रह सकती हैं लापरवाही आप बिलकुल ना करें तुरंत इसका इलाज लें दोस्तों साथ साथ यह समय वायू विकार और जोडों के दर्द संबंदी समस्य उत्पन हो सकती हैं बादी वाली तथा तली हुई चीजों का सेवन आपको करने से बचना होगा वर्तमान परस्तितियों की वज़े से अपना ध्यान आप अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ यह समय गर्दन और पीट से संबंदित दर्द परिसान कर सकता है योगा तथा वयाम के लिए भी आप कुछ समय आवश्य निकालें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा